हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे है, बहुत ही सीरियस टॉपिक पे है, तो इसको स्टार्ट टू एंड पूरा देखना, स्किप मत करना। जो जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ उसको सही से फॉलो करना। अगर आप चाहते हो अपने और अपने iPhone की सेफ्टी, अपने सारे सोशल मीडिया अकाउंट्स की सेफ्टी, अपने ईमेल आईडी की सेफ्टी, अपनी बिजनेस की सेफ्टी। iPhones हैक हो रहे हैं, एंड्रॉइड Phone हैक हो रहे हैं, यूट्यूब चैनल्स हैक हो रहे हैं, लोगों के बिजनेसेस जो है वो हैक हो रहे हैं। ये कैसे होता है? ये डेटा लीक के जरिए से होता है। डेटा लीक क्या है वो बताऊंगा आपको वीडियो के अंदर, और कैसे आप इसको जो है काउंटर कर सकते हैं, कैसे आप अपनी सेफ्टी देख सकते हैं, कैसे आप अपने iPhone को बचा सकते हैं। सोचिए आपका iPhone आपके पास है, लेकिन एप्पल आईडी किसी ने और ने अपनी लगा दिया, आपका पासवर्ड बदल दिया, तो ये अगर होगा तो आपका लाखों रुपए का iPhone या हज़ारों रुपए का iPhone आपके हाथ से जा सकता है, मतलब वेस्ट हो जाएगा वो कंप्लीटली, और आपका डेटा चोरी हो सकता है। एंड्रॉयड यूज़र हो तो वो आपके साथ सेम चीज़ हो सकती है, और यूट्यूब चैनल पूरे के पूरे हैक हो रहे हैं। तो कैसे ये चीज़ हो रही है और कैसे आप इससे बच सकते हो, और मैं इतना इस पर क्यों एम्फेसिस दे रहा हूँ ये आपको बताता हूँ। अभी रिसेंटली मुझे एक ईमेल आया था, पैंटलून्स जो आप जानते ही होंगे एक वेबसाइट है जहाँ पे कपड़े वगैरह हम खरीद सकते हैं, तो वहाँ से कपड़े खरीदते रहता हूँ। तो वहाँ पे से ईमेल आया मुझे, आदित्य बिरला ग्रुप का है वो वेबसाइट, कि यहाँ पे हमारे जो सर्वर्स है वहाँ से आपका डेटा लीक हो गया, सिर्फ ना सिर्फ आपका मतलब सबका डेटा लीक हो गया। और मैंने इतना ध्यान नहीं दिया उसके ऊपर, लेकिन एक हमारे सब्सक्राइबर है, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता यहाँ पे, तो नाम हाइड कर दूंगा, तो उन्होंने भी मुझे जो है ये ईमेल फॉरवर्ड किया और बोला इसके बाद मेरी जो एप्पल आईडी है वो हैक हो गई, मतलब किसी ने अपना पासवर्ड वहां पे लगा दिया। ये सब क्यों हो रहा है दोस्तों? ये सब जो है हर किसी के साथ होता है, मेरे साथ भी होता है, आपके साथ भी होता है, लेकिन आप जो है अपने आप को बचा नहीं पाते। मैं अपने आप को बचा लेता हूँ। तो कैसे बचा लेता हूँ? आप में से बहुत लोग स्मार्ट होंगे तो कर रहे होंगे, लेकिन बहुत लोग जो है इतना ध्यान नहीं देते, भाई क्या फर्क पड़ जाएगा, अपन कौन से अंबानी की औलाद है जो अपना डेटा कोई चुरा लेगा, ऐसा नहीं होता है। आपको सताने के लिए, आपको परेशान करने के लिए भी ये चीज़ की जा सकती है। तो आप कैसे इसको जो है काउंटर कर सकते हो बताता हूँ आपको। अगर आपके पास iPhone है तो आपकी जिंदगी जो है सेट है इस मामले के अंदर, क्योंकि आपका iPhone जो है आपको बहुत कुछ बता देगा कि कहाँ पे डेटा लीक हुआ है और कहाँ पे डेटा लीक नहीं हुआ है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा मैं आपको बताता हूँ, कहाँ से आपको मालूम पड़ेगा कि कौन सा पासवर्ड आपको चेंज करना है और क्यों आपको हर वेबसाइट पर अलग अलग पासवर्ड रखना चाहिए और आपको उसको याद रखने की भी जरूरत नहीं अगर आपके पास एक iPhone है तो। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखा देता हूँ आपको मेरे ही iPhone की। यहाँ पे सेटिंग में हम लोग चले जाते हैं, सेटिंग में स्क्रॉल करके जो है नीचे जाते हैं तो नीचे हमको पासवर्ड्स लिखा नजर आएगा। यहाँ पे आपकी फेस आईडी लग जाएगी और ये जो टैब है ये ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं आप सिक्योरिटी रिकमेंडेशंस करके पहला ही टैब है, ऑटोफिल पासवर्ड्स के नीचे पहला आपको क्या नजर आ रहा है, सिक्योरिटी रिकमेंडेशंस। इस पर हम टैप कर लेते हैं। इस पर आप देख सकते हैं कि डिटेक्ट कॉम्प्रोमाइज पासवर्ड करके पहला ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने मिलेगा। मैं थोड़ा सा टेक्स्ट साइज जो है छोटा कर देता हूँ ताकि पूरा जो टेक्स्ट है वो यहाँ पे आपको नजर आ जाए। डिटेक्ट कॉम्प्रोमाइज पासवर्ड यहाँ पे लिखा हुआ है। iPhone can securely monitor your password और अलर्ट कर सकता है आपको कि आपका पासवर्ड जो है कहाँ पे लीक हुआ है। ये आदित्य बिरला ग्रुप वगैरह क्या करते हैं, हमारा डेटा कलेक्ट करते हैं, हमारा डेट ऑफ बर्थ ले लेंगे, हमारा जो है नाम ले लेंगे, एड्रेस लेंगे, सारी चीजें ले लिए और इन्होंने अपने सर्वर्स पे लोड किए, वहां पे से जो है हैक हो गया उनका सर्वर, तो हमारा डेटा लीक हो गया। तो यहाँ पे आपको बता रहा है, देखिए यहाँ पे आपको पूरी लिस्ट मिल जाएगी, गूगल पे, फ्लिपकार्ट, Twitter, जहां जहां पूरी लिस्ट होती है नीचे, और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कहाँ पे किस वेबसाइट पे जो आपने पासवर्ड लगाया है वो किसी डेटा लीक में था या नहीं था। जरूरी नहीं कि Twitter पे है तो Twitter का डेटा लीक हुआ है, लेकिन जहां पे मैंने Twitter का पासवर्ड लगा के रखा है वो पासवर्ड जो है कोई ना कोई डेटा लीक में था। तो अब मुझे क्या करना है, डायरेक्टली Twitter पे जाऊंगा मैं, वहां पे जाके पासवर्ड चेंज कर सकता हूँ, या फिर यहीं से चेंज पासवर्ड ऑन वेबसाइट करके लिखा हुआ है तो इस पर मैं टैप कर लूंगा और यहाँ पे जो है Twitter.com खुल जाएगा। ये Twitter वगैरह तो आपके Phone में इंस्टॉल होता है, ये बहुत सारे वेबसाइट्स होते हैं जैसे कैनवा है या कोई और वेबसाइट है जहाँ पे आपने जो पासवर्ड और ईमेल आईडी डाल के छोड़ दिया है, वहां पे आपको जो है जाना कैसे समझ में नहीं आ रहा, तो यहीं से ओपन वेबसाइट करके आप ओपन कर सकते हैं और वहां पे जाके अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। अब दोस्तों इसका सोल्यूशन क्या है, आपका iPhone यहाँ पे किस तरीके से आपके काम आ सकता है वो मैं आपको बता देता हूँ। इस मामले के अंदर आपको एक तो बता भी रहा है वो कि कहाँ कहाँ जो है डेटा लीक हुआ है, और दूसरी चीज़ ये है कि आपको वो पासवर्ड भी सजेस्ट करता है। अभी क्या होता है, हम लोग क्या करते हैं जनरली माँ बाप का नाम रख देते हैं पासवर्ड में, या अपने स्कूल का नाम रख देंगे, डेट ऑफ बर्थ रख देंगे, Phone नंबर रख देंगे। ये सब हमको नहीं करना, ये बहुत ही ईजिली गेस किया जा सकता है। हमको जो है अल्फा न्यूमेरिक डिफिकल्ट पासवर्ड रखना है। तो ये चीज़ हम याद कैसे रखेंगे, किताब में लिखते बैठेंगे क्या, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको जो आपका iPhone ही सजेस्ट करेगा कौन सा पासवर्ड आपको रखना है। ये कैसे होता है मैं बताता हूँ आपको। और पासवर्ड चेंज करने के बाद टाइम पे भी आपको यही करना है, और सेम पासवर्ड जो है हर जगह पे आपको नहीं लगा के रखना है। सपोज आपने जीमेल पे जो पासवर्ड लगाया वही पासवर्ड आप Instagram पे भी यूज कर रहे हो, Facebook पे भी यूज कर रहे हो, Twitter पे भी यूज कर रहे हो, तो अगर जीमेल हैक होता है तो सारे हैक हो जाएंगे, अगर Instagram हैक होता है तो सारे हैक हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपको नहीं करना है। टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन होने के बावजूद भी वो जो है सेफ्टी नहीं रहती आपके अकाउंट में। तो यहाँ पे आप कैसे कर सकते हो, फॉर एग्जांपल मैं आपको एक वेबसाइट पे बता देता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, और अपना ईमेल आईडी भी आप प्रोटेक्ट कर सकते हो अगर आपके पास iPhone है तो वो भी बताता हूँ। तो यहाँ पे एक वेबसाइट है, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। तो अभी जो है यहाँ पे मैं लॉगिन पे क्लिक कर लेता हूँ। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपको मैक्सिमम वेबसाइट जो है ये ऑप्शन देती है कि आप जो है गूगल से साइन इन करो, Facebook से साइन इन करो, ईमेल से साइन इन करो, कैसे साइन इन करना है आपको। तो यहाँ पे आपको एप्पल से साइन इन का भी ऑप्शन मिलता है मैक्सिमम वेबसाइट पे। पबजी भी खेलते हो, बैटल ग्राउंड इंडिया खेलते हो, वहां पे भी मिल जाता है। तो यहाँ पे एप्पल पे आप क्लिक कर लो। एप्पल पे क्लिक करने के बाद क्या होगा मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये पॉपअप आ जाएगा आपके स्क्रीन पे, जहां पे आपको बोलेगा कि आपको ये अकाउंट जो बनाना है इसमें आपका नेम आपको शो करना है कि नहीं करना है, आपका ईमेल आईडी शो करना है कि नहीं करना है। तो अगर आपको शेयर करना है तो शेयर कर दीजिए ईमेल आईडी, नहीं करेंगे तो एप्पल का आपका जो Phone है iPhone, वो एक फेक ईमेल आईडी बनाएगा आपके लिए और वहां पे उससे आपको रजिस्टर करेगा। इससे आपका जो एक्चुअल ईमेल आईडी है वो सेफ हो जाता है और आपको जो भी ये टिकट है वेबसाइट है या जो भी वेबसाइट है वो कोई भी ईमेल भेजने वाला है तो वो ईमेल आईडी पे वो जाएगा ईमेल और वहां से आपको आएगा। तो आप जो है स्पैम ईमेल्स, फिशिंग ईमेल्स, इस टाइप का डेटा लीक सबसे आप बच जाते हैं। अब यहाँ पे एक और चीज बताता हूँ, अगर आपने इस तरीके से नहीं भी करना है तब भी आपको ये बेनिफिशियल है और इस तरीके से करना है तब भी बेनिफिशियल है। तो अभी हम कंटिन्यू कर लेते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद हमारा जो फेस आईडी है वो हमारा iPhone रीड कर लेगा और उसके बाद यहाँ पे जो है हमारा एक आईडी बन जाएगा। अब सपोज दोस्तों कोई वेबसाइट है जहां पे साइन इन विद एप्पल का ऑप्शन नहीं है, तो एक वेबसाइट ऐसी खोल लेता हूं, यहाँ पे भले ही साइन इन विद एप्पल का ऑप्शन है, मैक्सिमम वेबसाइट सपोर्ट करती है, लेकिन अगर नहीं है वहां पे आपको ईमेल आईडी अपना डालना ही पड़ रहा है मजबूरन, तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, तो कंटिन्यू विद ईमेल पे आप टैप करेंगे और यहाँ पे एक ईमेल आईडी आप डाल देंगे। तो मैं यहाँ पे एक ईमेल आईडी डाल देता हूँ। ईमेल आईडी डालने के बाद दोस्तों मैं कंटिन्यू पे टैप कर देता हूँ। कंटिन्यू पे टैप करने के बाद यहाँ पे ये मुझे अपना नाम पूछ रहा है और पासवर्ड पूछ रहा है।
नाम में जो है मैं अपना नाम एंटर यहाँ पे कर देता हूँ और जैसे ही मैं पासवर्ड पे क्लिक करूंगा मेरा iPhone जो है एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बना के देगा, मुझे कोई पासवर्ड गेस करने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे देखिए, जैसे ही मैं इस पे क्लिक करता हूँ यहाँ पे इसने एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाया है और ये स्ट्रॉन्ग पासवर्ड जो है आप रख सकते हैं या फिर चूज माई ओन पासवर्ड का भी ऑप्शन आपको नीचे मिल जाता है। तो यूज स्ट्रॉन्ग पासवर्ड पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका जो ईमेल आईडी है उसका पासवर्ड सिक्योर रहेगा, वो आपका अलग पासवर्ड रहेगा और यहाँ पे ये पासवर्ड जो है आपका iPhone सेट भी कर देगा और रिमेंबर भी करेगा। ये रिमेंबर करने के बाद कहाँ सेव होगा, तो ये आपके Phone के सेटिंग्स में सेव होगा। सेटिंग्स में आप नीचे जाएंगे और पासवर्ड्स में जाके चेक करेंगे तो यहाँ पे वो पासवर्ड आपका सेव हो चुका है। और जब भी आपको कभी वापस लॉगिन करना है उस वेबसाइट में तो वहां पे एक की का ऑप्शन आएगा, की पे टैप करेंगे, आपका फेस आईडी रीड होगा और ऑटोमेटिकली आपका पासवर्ड वहां पे एंटर हो जाएगा। तो दोस्तों अभी के अभी ये काम करो, जाके अपना iPhone के अंदर सेटिंग्स के अंदर पासवर्ड्स के अंदर जाके चेक करो कि कहां कहां डेटा लीक हुआ है और जहां जहां डेटा लीक हुआ है उन उन वेबसाइट्स पे जाओ, चाहे iPhone के जरिए से जाओ, उसी सेटिंग के अंदर से भी आप जा सकते हैं या फिर डायरेक्टली वेबसाइट पे जा सकते हैं और वहां पे जाके फौरन अपना पासवर्ड जो है वो चेंज कर दो। चेंज करने के टाइम पे स्ट्रॉन्ग पासवर्ड का इस्तेमाल करो और उस पासवर्ड को अपने iPhone के अंदर ही सेव रखो। सारी चीजें सीमलेस है, बहुत ही ईजी है, यूजर्स को समझने के लिए बनाया हुआ है सिस्टम, तो उसका आपको फायदा उठाना चाहिए। तो ये था दोस्तों आज का वीडियो जहां पे मैंने आपको पूरी इंफॉर्मेशन दे दी। और एक और बात बताना चाहता हूं, अगर आप अभी तक iOS 14 पे चल रहे हो, 14.8 पे चल रहे हो, 14.8.1 पे चल रहे हो, तो एप्पल ने उसको साइन करना बंद कर दिया है। अभी आप अगर iOS 15 पे अपडेट कर देंगे तो आपके iPhone की सेफ्टी, सिक्योरिटी, प्राइवेसी के लिए बेटर रहेगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.